If you want to watch a very good film, मतलब very good family film, then hey guys, welcome back to my channel. So finally मैंने देख ली है होम, जो कि एक malayalam फिल्म है, Amazon Prime Video पे आज से रिलीज़ हो चुकी है। तो ये फिल्म का जो ट्रेलर था वो बहुत ही ज़्यादा सटल एंड बहुत ज़्यादा पारिवारिक लग रहा था। तो ये फिल्म कितनी ज़्यादा पारिवारिक फ्रेंडली है एंड कितनी ज़्यादा सटल है, ये हम डिस्कस करेंगे इस review में। एंड प्लस आपको मैं बताऊंगी कि आपको ये क्यों देखनी चाहिए एंड क्यों नहीं देखनी चाहिए, दोनों के रीज़न क्या अच्छा था एंड क्या अच्छा हो सकता था। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए अगर अभी तक आपने ये फिल्म नहीं देखा है तो। सो, अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को हिट करना मत भूलिए। ये वीडियो एंड तक देखने के बाद पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। तो जल्दी से शुरू करते हैं review. पहले डिस्कस करते हैं स्टोरी। तो यहाँ पे स्टोरी है एक बेटे की जो कि एक बहुत बड़ा फिल्म मेकर है malayalam इंडस्ट्री में, एंड वो जो है मतलब, अम, अपनी नेक्स्ट फिल्म के लिए जो है, अ, लिख रहा है अब स्टोरी, एंड उसका जो है कंसंट्रेशन डाइवर्ट हो रहा है। ही स्टेज, अ, मतलब कोई अदर सिटीज़ में रह रहा है, लेकिन वो क्या सोचता है ना कि भाई मैं अपने घर में जाता हूँ कुछ दिनों के लिए एंड वहाँ पे जो है थोड़ा कॉन्सेंट्रेशन मेरा रहेगा एंड मैं राइटिंग पूरा कंप्लीट कर लूँगा, क्योंकि उसको डेडलाइन मिला है कि भाई इतने दिनों में ही तुम्हें, अ, जो मतलब स्टोरी है वो दिखा मतलब लिख के फाइनली प्रोड्यूसर को सुनाना है, जैसे कि वो नेक्स्ट फिल्म अपना, अ, चूज़ करे कि भाई वो करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं, वो अपना उन लोग का डेट्स भी होता है ना इशू, अ, मतलब स्केड्यूल, तो वही वाला उसे दिया जाता है कि भाई तुम्हें इतने दिन में कंप्लीट करना है। तो वो भी सोचता है कि भाई इतने दिन में जो है मुझे घर में जाके जैसे भी हो एक गोल सेट माइंड सेट करता है कि वहाँ जाके कॉन्सेंट्रेशन पूरा रहेगा, मैं वहाँ जाके लिखूँगा। तो क्या वो वही स्टोरी लिख पाता है नहीं लिख पाता है, यही है रेस्ट ऑफ द स्टोरी इस फिल्म की। तो अब बात करते हैं हम यहाँ स्क्रीन प्ले की। तो देखिए गाइस, मैंने जो स्टोरी बताई ना वो एक्चुअल में टेन परसेंट ही है स्टोरी, उसके अलावा बहुत सारे अच्छे मतलब सब प्लॉट्स हैं, नहीं तो आप प्लॉट कह सकते हैं जो कि इस फिल्म में चलते हैं। मैंने आपको इसीलिए नहीं बताया क्योंकि स्पॉइलर हो जाएगा, एक एक बताऊंगी तो आपको लगेगा भाई सब तो इसके review में सुन लिया, मैं फिल्म क्या देखूँ, तो ये नहीं होना चाहिए। तो पहले बात कर लेते हैं कि अच्छा क्या है इस फिल्म में। ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक है। अगर आपके फैमिली मतलब आप अगर आपके फैमिली में कभी आपके मम्मी पापा लोग मतलब टेक्नोलॉजिकल टेक सेवी नहीं है, अगर उनको पहले पहले I know कि बहुत लोग जो हमारे इंडिया में क्या कहीं पे भी जो है मतलब पहले जब स्मार्टफोन आया था तब वो टेक सेवी नहीं थे, तब उनको पता नहीं था कि भैया टच स्क्रीन में क्या कौन मतलब अभी भी मेरे मम्मी पापा जो अभी पूछते रहते हैं हमारे भाई बहन को कि भाई ये क्या है, ये क्या है, ये बता दो, वो बता दो। तो वही टाइप की ये स्टोरी मतलब वही टाइप का ये जो सीन नहीं तो ये प्लॉट लाइन जो यहाँ दिखाया गया है कि एक बाप जो है बहुत ही ज़्यादा केयरिंग है, लविंग है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, शांत स्वभाव का सरल इंसान, सिंपल इंसान है, लेकिन वो जो है टेक सेवी नहीं है एंड उस वो जो है अपने बेटे के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन बेटा जो है उसे कनेक्ट नहीं हो पाता because he has a very hectic schedule and sometimes he thinks that he neglects that अरे ये तो टेक सेवी नहीं है, नहीं तो ये ये चीज़ नहीं जानती, वो कर ही नहीं सकते। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा रिलेटेबल लगेगी हमारे पेरेंट्स को और हम लोग को भी, क्योंकि हम बहुत सारे ऐसे टाइम में मतलब अननोइंगली नहीं तो अनडा मतलब कभी कभी अनइंटेंशनली भी हम ऐसे बोल देते हैं कि भाई हमारे मम्मी पापा तो नहीं कर सकते क्योंकि वो उनको तो ये नहीं आता। हम ये नहीं सोचते कि भाई हम उनको सिखाएं कि नहीं भाई ये चीज़ ऐसी है, ये चीज़ ऐसी चलती है, नहीं तो ऐसा होता है। हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम इतना माइंड भी नहीं खपाते कि भाई ये कुछ सिखा ले, बोलते हैं कि हाँ यार कोई बात नहीं, उनको नहीं सिखाए भी तो चलता है। तो ये वाला जो सबप्लॉट्स है वो बहुत अच्छे से दिखाया गया है। और एक बात है यहाँ है कि यहाँ पे सारी जो स्टोरी है इसके अलावा बहुत अच्छी अच्छी स्टोरी दिखाई गई है कि हम लोग कैसे अपने पापा को या मम्मी पापा को जो नेगलेक्ट कर देते हैं, हम अपने फैमिली के साथ इतना ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करते, उनके साथ अच्छे से बोलते अच्छे से नहीं है, तो वो भी एक अच्छा दिखाया गया है। और हमेशा जो है हमें दूसरों के माता पिता जो अच्छे लगते हैं as compare to our parents. हम लोग हमेशा यही कंप्लेन करते रहते हैं कि हमारे मम्मी पापा को जो है शर्मा जी का लड़का है, शर्मा जी की बेटी ही अच्छी लगती है। लेकिन हमें भी ये बात एक्चुअल में मतलब कंफर्म कंफर्म नहीं, एग्री करना चाहिए कि हमें भी दूसरों के मम्मी पापा ही अच्छा लगता है। अगर दूसरों के मम्मी पापा थोड़े कूल हो गए, नहीं तो थोड़े टेक सेवी हो गए, नहीं तो थोड़े एडवांस हो गए ना, हम सोचते हैं भाई उनके फैमिली में उनकी मम्मी पापा कितने ज़्यादा अच्छे हैं, हमारे फैमिली में नहीं तो हमारे मम्मी पापा इतने अंडरस्टैंडिंग केयरिंग क्यों नहीं है, जबकि हम भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा मतलब आ, कोशिश नहीं करते। तो वो वाला एंगल बहुत अच्छे से इसमें दिखाया गया है। और एक बात बहुत अच्छे से दिखाई गई है कि आजकल जो लोग हैं बहुत ज़्यादा लोग जो है मोबाइल में, टेक्नोलॉजी के और सोशल मीडिया में इतने ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं, ज़्यादा उसके गुलाम हो गए कि अपने खुद के काम में जो है फोकस ज़्यादा नहीं कर पाते। वो एंगल भी बहुत अच्छा दिखाया गया है कि हमारा जो कंसंट्रेशन है जो है ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्ट इसीलिए होता है क्योंकि अगर हम मतलब हम अपना काम कर रहे हैं तो सडनली अगर आपके मोबाइल में कुछ नोटिफिकेशन पॉपअप हुआ तो हम लोग चले जाते हैं स्क्रॉल करते करते कब आधा घंटा कब पंद्रह मिनट, और जिस काम के लिए भी स्क्रॉल किए होते हैं वो भी हो, मतलब हम भूल ही जाते हैं। बहुत बार ऐसा मेरे साथ हुआ है, आप बहुत लोग एग्री भी करोगे, प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो। क्योंकि मैं क्या होता है ना, मैं किसी काम के लिए मतलब मेरा तो सिर्फ review का काम है, नहीं तो मैं किसी एक्टर का नहीं तो डायरेक्टर का कुछ भी अगर पोस्ट देखना चाहती हूँ कि कब कौन सा वेब सीरीज़ आ रहा है तो उसके बारे में मैं ना देख के जो पहले पॉपअप हो जाएगा, सपोज मान लीजिए कि मेरे कोई फेवरेट एक्टर नहीं तो कोई चीज़ अगर आ रही है तो मैं बिजी हो जाती हूँ वो देखने में और मैं मेन काम जो है वो भूल जाती हूँ। तो वही आजकल होता है कि कंसंट्रेशन और हमारा जो मेन काम है वो डाइवर्ट हो जाता है because of social media, जो कि बहुत अच्छे से दिखाया गया है एंड बहुत ज़्यादा ओवर द टॉप भी नहीं दिखाया गया है। तो मैं बोल दूँ स्टोरी जो है यहाँ पे बहुत ही फ्रेश है क्योंकि Malayalam industry every time they experiment with their concept, with, with their content, with their stories and कभी भी कतराते नहीं है, भले ही वो फिल्म अच्छी हो ना हो, कभी अच्छा ना निकल के आए, फिर भी वो लोग बहुत अच्छा ट्राई करते हैं। तो experiment is the only key to success, they are actually nailing it. So मुझे ये कॉन्सेप्ट बहुत पसंद आया। तो अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पे डीमेरिट्स की। तो ये फिल्म जो है दो घंटे two and half an hours की है। तो ये फिल्म थोड़ा सा छोटा हो सकता था ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि मुझे ऐसा फील हुआ कि भाई थोड़ा सा छोटा हो सकता था, कहीं कहीं पे एडिटिंग थोड़ी अच्छी हो सकती थी। और मुझे ये फिल्म ऐसा लगा कि भाई बहुत सारे इमोशंस इसमें दिखाने की कोशिश की है, लेकिन आपको जो है मतलब दिल को नहीं छूते। मतलब एक सीन है, आपको मैं बता देती हूँ कि लास्ट में जो है एक एंडिंग सीन जो है वो बहुत ही इमोशनल है।
आपको उस टाइम एक्चुअल में रोना नहीं तो आपको थोड़ा सा समझ में आना चाहिए था कि भाई सच में ये दिल को बहुत छू गया, हार्ट टचिंग है या कुछ है, ऐसा कुछ भी नहीं फील होता। तो यहाँ पे इमोशन जो मिसिंग है। और एक बात है कि ये I will not say it is completely boring, no, it's like fifty fifty half engaging. ऐसा भी नहीं है कि आप पूरा का पूरा फिल्म बंद कर दो, नहीं, लेकिन फिर भी इतनी ज़्यादा एंगेजिंग नहीं कि भाई बोलो क्या मस्त कॉन्सेप्ट बना दिया, क्या अच्छा वाला एंगेजिंग फैक्टर है। एंगेजिंग फैक्टर इसमें मिसिंग है, इट इज़ लाइक फिफ्टी फिफ्टी। तो स्क्रीन प्ले थोड़ा सा वीक है, थोड़ा सा राइटिंग में थोड़ा सा डल है। तो ये थोड़ा ये ओवरऑल बोल दूँ तो कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट, बहुत अच्छे अच्छे रिलेटेबल टॉपिक को चूज़ किए हैं, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पे स्टो मतलब राइटिंग है थोड़ी सी पुअर, थोड़ी सी वीक है। तो अब बात करते हैं हम यहाँ सिनेमेटोग्राफी की। तो सिनेमेटोग्राफी सेकंड हाफ में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जहाँ पे स्टोरी आप देखोगे तब पता चल जाएगा। तो मुझे सेकंड हाफ की सिनेमेटोग्राफी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, फर्स्ट हाफ की ठीक ठाक है, सेकंड हाफ में जो एरियल व्यूज़ लिया गया है वो बहुत अच्छा है, एंड स्टोरी जैसे नरेट किया जाता है वो भी बहुत अच्छा है। तो अब बात करते हैं मैं बैकग्राउंड म्यूजिक एंड सॉन्ग्स की। तो सॉन्ग्स भी जो है ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगी कि it's not not like wonderful, but it's like a soothing only, and background music बहुत ही मिनिमल है, लेकिन मिनिमल में भी बहुत ही अच्छा है। तो अब बात करते हैं हम यहाँ डायरेक्शन की। तो रजिन थॉमस का जो यहाँ डायरेक्शन है, ये ही राइटर है इस फिल्म के भी। तो स्टोरी इनका जो मैंने बोला जैसे कि स्क्रीन प्ले में थोड़ा सा ये है, मतलब वीक है, राइटिंग थोड़ी वीक है, इनकी एडिटिंग भी क्रिस्प हो सकती थी कहीं कहीं सीन में, जैसे कि वो राइटर ही है तो वो चाहते तो एडिट कर सकते थे भाई ये पोर्शन ये पोर्शन काट दो, लेकिन एक्टरों से बहुत अच्छा काम निकलवाया है। जिस तरीके से उन्होंने डिलीवर स्टोरी मतलब दिखाने की कोशिश की है, नहीं तो स्टोरी को कन्वे करने की कोशिश की है, वो एक्चुअल में बहुत ही अच्छा है। इनका प्रयास को मैं बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करूँगी, बिकॉज हम लोग ऐसे टाइप की जो फिल्में हैं बॉलीवुड में नहीं तो अदर इंडस्ट्री में नहीं देखते, लेकिन मैं मलयालम के अभी ईयर स्टार्टिंग से देख रही हूँ, आठ दस फिल्म मैंने देख ली होंगे, बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, भले ही एंगेजिंग फैक्टर ना हो, लेकिन ये लोग डायरेक्टर लोग जो राइटर लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। एक्टरों से काम निकलवाने में बहुत अच्छा है, राइटिंग में इनकी अच्छी है, लेकिन थोड़ी एडिटिंग अच्छी हो सकती थी, कहीं कहीं पर डायरेक्शन थोड़ा अच्छा हो सकता था, ऐसा मुझे फील हुआ। लेकिन ओवरऑल बोलते तो direction is like quite okay type. तो अब बात करते हैं हम यहाँ कास्ट के काम की। तो इंद्रांस जो कि यहाँ पे ऑलिवर ट्विस्ट का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, तो he is the star of this film, no doubt he is very amazing actor and उनका काम यहाँ बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। As a sweet caring loving father उनका काम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एंड उनको जैसे ग्रांटेड पे उनके दो बेटे लेते हैं, वो देख के आपको थोड़ा सा उनके लिए मतलब लगता है, मतलब मायूसी थोड़ी फील होती है। उनकी जो एक्टिंग है वो बहुत ही ऑन पॉइंट है, बहुत ही अच्छी है। तो श्रीनाथ भासी जो कि यहाँ एंटनी के कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, जो इंद्रांश के बेटे का कैरेक्टर, तो उनका काम भी यहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छा लगा। जितना उन्हें मिला उन्होंने ठीक ठाक किया है, बखूबी किया है, ठीक ठाक नहीं बखूबी ही किया है। एंड उनके बाद मंजू पिलाई जो कि कुट्टी अम्मा, जो कि इनकी माँ का कैरेक्टर प्ले कर रही हैं, श्रीनाथ की कैरेक्टर की माँ का, तो उनका भी as a typical mother, as a Indian mother she actually shines, because उनका जैसा वो मतलब भले ही अपने पति से कैसे भी बात करे, कैसे भी है, जब कोई भी उनको उनके साथ उनके भले ही उनके बेटे या बेटी कोई भी मिसबिहेव करे, शी वोंट टॉलरेट। तो उनका ये वाला जो रोल है बहुत ही अच्छा है। Every Indian mother can relate to this character. आखिर में बात करते हैं नलसेन के गफूर की, जो यहाँ पे चार्ल्स का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। तो चा इनका काम भी यहाँ पे बहुत ही अच्छा है। As a younger brother of Srinath के कैरेक्टर, उनका भी काम बहुत अच्छा है। इनको मैंने लास्ट कुरुथी में देखा था, उनका कैरेक्टर वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सस्पिशियस, बहुत ही ज़्यादा थोड़ा ग्रे के किस्म का लग रहा था। यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिव है, इनका काम बहुत ही अच्छा है। तो अब तो review ख़त्म हो जाता है, बात करते हैं रेटिंग्स की। और हाँ गाइस, सपोर्टिंग एक्टर्स में बहुत सारे एक्टर्स हैं, उनका काम भी उन्हें जितना मिला ना उन्होंने बहुत अच्छा लैंड किया है सपोर्ट। तो अब बात करते हैं रेटिंग्स की। देखिए guys, I will say that if you want to watch a very good film, मतलब very good family film, then you can watch it if language is not a barrier for you. मतलब अगर आपके मम्मी पापा को लो ना, मतलब इंग्लिश सबटाइटल्स है वो काम चला सकते हैं और उनको लैंग्वेज कोई बैरियर नहीं है। अगर आप मलयाली हो तो भी आप देखो भाई, आपको तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आप मलयाली नहीं भी हो, अगर आपको ये फिल्म देखनी है तो आप इसे एक बार देख सकते हो, डिसअपॉइंटिंग नहीं लगेगी। लेकिन क्या है ना, इमोशन जो है वो मिसिंग है, अदरवाइज ये फिल्म एक मस्ट वॉच हो सकती थी। तो मैं इसे रेट करूँगी three stars out of five stars. तो ये परफेक्ट फैमिली फिल्म है, आप फैमिली के साथ बैठ के ज़रूर देखो, आप एंजॉय ज़रूर करोगे। वीकेंड भी आने वाला है दो दिन में, तो choice is yours if you want to watch, watch it. Other else मैंने तो बता ही दिया है रीजंस। तो कैसी लगी आपको review, प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा। पसंद आ गई तो लाइक शेयर करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपसे मिलूंगी बहुत जल्द एक नए review में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।